लियो टोल्स्टॉई की एक बहुत ही प्रसिध कहानी है कहते हैं कि पुराने रूस में तीन फकीर बहुत प्रसिध हो गए वे इतने प्रसिध हो गए कि वहां का जो सबसे बड़ा पाद्री था उसे उन तीनों फकीरों से बड़ी इर्शा होने लगी क्योंकि धीरे धीरे लोगों ने चर्च में आना ही बंद कर दिया था चर्च से लोगों के भीरी बिल्कुल गायप सी हो गई थी अब सभी लोगों ने उन तीन फकीरों के पास ही जाना सुरू कर दिया था वहाँ का प्रधान पादरी सोचता कि ये तीनों कौन है जो मेरे रहते संत बन गए क्योंकि इसायत में एक प्रथा है ति जब तक चर्च किसी इंसान को मानिता ना दे दे तब तक वो संत नहीं बन सकता पादरी बड़ा परिसान रहने लगा क्योंकि लोगों में चर्च की लोग प्रियता दिनों दिन कम होती जा रही थी लेकिन एक दिन तो हधी हो गई पादरी पूरे दिन चर्च में बैठा रहा लेकिन एक भी वेक्ती चर्च नहीं आया पादरी के क्रोध का ठिकाना ना रहा उसने निश्चय किया कि आज तो उन तीनों ख़कीरों की खेर नहीं आज तो मैं उन तीनों को सवक सिखा कर ही रहूँगा वो अपनी पूरी पादरी भेश रूसा में तयार हुआ उसने सोने का ताच पहना पादरी ने उनके पास जाकर कहा जिनके कान लोगों ने मेरे चर्च में आना बंद कर दिया है उन तीनों ने कहा संत? अरे नहीं नहीं हम किस बात के संत? हम संत बनने के लाइक नहीं है ये तो यहां की लोग कहते हैं कि हम तीनों संत हैं पता नहीं किसने ये जोटी अफ़वा फैला दी जिससे सुनकर लोगों के भीर यहां आती है हम तो रोज हीने मना करते हैं कि हां मत आया करो लेकिन हम जितना मना करते हैं भीड उतने ही बढ़ती जा रही है हम इस भीड से परिसान हो चुके हैं ये भीड भाड हमें रुचती नहीं हम तो एकांत में है रहना चाहते हैं अच्छा हुआ आप आगए अब आप ही बचाईए हमें इस भीड से ये सुन वह पादरी तो खुशी से फूला न समाया सोचने लगा ये तो बड़े ही भोले लोग निकले खड़ी खड़ी कर दूँगा इन तीनों की आज तो इन तीनों को लाइन में लगा कर ही जाऊंगा पादरी ने पूछा लेकिन तुम तीनों करते क्या हो उन्होंने कहा कुछ नहीं बस इस पेढ़ के नीचे बैठ कर इस वर की प्रातना करते हैं पादरी ने पूछा बाइवल कहा है उन तीनोंने अपना सिर नीचे चुगा लिया पादरी ने पूछा, क्या हुआ, उन्होंने कहा, अब क्या बताएं आपसे, हम तीनों ही अनपढ़ हैं, हमें पढ़ना नहीं आता, बाईवल रखकर भी क्या करेंगे, यह सुनकर तो वह पादरी, और भी खुस हुआ, सोचने लगा, अनपढ़ हैं, फिर भी इतने सारे लोग चुखा लिया, पादरी ने पूछा, अब क्या हुआ, तुम लोगों ने फिर से अपना सिर नीचे क्यों चुखा लिया, उन्होंने कहा, क्या बताएं, बड़ी लज्जा आ रही हैं आपसे बताते हुए, कि हमें प्रातना भी नहीं आती, पादरी ने आश्यर इसे कहा, क्य तुम्हें प्रातना भी नहीं आती, उन तीनों ने नाम में अपना सिर हिला दिया, पादरी ने कहा, फिर तुम तीनों प्रातना करते कैसे हो, उन्होंने कहा, आपके चर्ज की प्रातना तो बड़ी लंबी चोड़ी है, हम अनपड़ गवारों को याद ही नहो पाई, और फ साफ्ट्रों में लिखी होती है, हजारों हजारों साल पुरानी होती है, जीसस को तो प्रातना खुद परमात्मा ने सिखाई थी, लेकिन तुम लोगों ने अपनी खुद की प्रातना बना ली, उन्होंने कहा, हमसे बहुत बड़ी गल्ती हो गई, हमें माफ करें, हम पादरी के मन में भी जिक्यासा जागी, कि देखूं तो, इन्होंने कौन सी प्रातना बनाई है, पादरी ने कहा, पहले तुम लोग मुझे अपनी प्रातना सुनाओ, उन्होंने कहा, नहीं महराज, हम अनपणों की प्रातना का कोई मतलब नहीं, आप हमें और सर बिंदा न ना सुझी, फिर हमें याद आया, कि इसायत में तो, भगमान के तीन रूपों को माना गया है, इसलिए हमने इसी पर अपनी प्रातना बना दी, अगर आप हमारी प्रातना सुनेंगे, तो हम पर हसेंगे, इसके बाद वे तीनों चुप हो गए, पादरी ने कहा, अरे बताओ नहीं हसूगा मैं, उन्होंने कहा, भगमान के तीन रूप हैं, इसलिए हमने प्रातना बना दी कि, हम भी तीन, तुम भी तीन, हम पर कृपा करो, यह सुनतो है गंभीर पादरी भी हस पड़ा, बोलत जिंदिगी में बहुत प्रातना है सुनी, पर ऐसी प्रातना कभी न सु वह मन ही मन सोचने लगा, बड़े बेवकूप लोग हैं, आज तो इनकी यक्त ठेकाने लगा कर ही जाओंगा, इन तीनों को मेरे पास चर्च में आना ही पड़ेगा, उन तीनों ने कहा, आप हमारी छोड़िए, अपनी प्रातना सिखाइए, हम आज से वही करेंगे, पादर पादरी ने पिर सुनाई, उन्होंने कहा, एक आखरे बार और, पादरी ने कहा, घबराओ मत, कभी कभी चर्च भी आया करो, धीरे धीरे तुम लोगों की भी जिंद्गी सु धरने लगेगी, और अगर रो जाओगे, तो यह प्रातना भी सीख जाओगे, उन्होंने कहा, ज चलो एक जंजर छूटी, इन मोर्खों को तो लाइन पे ले आया, वह अपनी नाव पर बैठ कर वापस जाने लगा, नाव अभी जील के बीचो बीच पहुंचे ही थी कि, पीछे से कुछ लोगों के चिलाने की आवाज आई, पादरी और माजी ने पीछे मुड़कर देखा तो उनकी आँके फटी की फटी रह गई, वे तीनो पादरी को पुकारते हुए, जील के पानी पर दोड़ते हुए चले आ रहे थी, वे तीनो पानी पर ऐसे दोड़ रहे थी, मानो कोई जमीन पर दोड़ रहा हो, यह देखकर तो पादरी के हाथ से वह सोने का डंडा हम उसे भूल रहे हैं, वो कहता है ऐसे सुरू होती है, यह कहता है ऐसे सुरू होती है, मैं कहता हूँ ऐसे सुरू होती है, हम तीनों में बहस सुरू हो चुकी है, अब हम बहस करें या प्राथना करें, इसलिए आप हमें वो प्राथना एक बार और सुना दे, पादरी ने त क्योंकि वैं सुन ली गई है और सच तो ये है कि आप से मैं भी तुम्हारी वाली ही प्रात्ना करूंगा गलती तो मुझसे हुई है जो मैंने तुम्हारी प्रात्ना को कम समझा जबकि कमी तो मेरी सद्धा मेरी आस्था में थी कमजोर तो मेरी प्रात्ना थी इसलिए आप लो कि यह कहानी हमें सिखाती है कि यह जरूरी नहीं कि हमारे द्वारा के गई प्रार्थना सास्त्रों से ही ले गई हो, वो बहुत प्रचीन ही होनी चाहिए, लाखो लाखो लोगों द्वारा मानिता प्राप्थ होनी चाहिए, अगर हमारी प्रार्थना सच्ची है, सच्चे मन से की गई है तो वो परमात्मा के द्वारा जरूर सुनी चाहिए फिर चाहिए वो दो सब्दों की साधारन से ही प्रात्ना क्यों न हो उन तीन साध्वों की कहानी से सीखने को तो हमें यही मिलता है कि हम चाहें कुछ भी करें लेकिन उसे दिखावे के उद्देश से ना करें हम जब भी किसी काम को कड़ें, तो हमारी पुरी आत्मा उस काम में उतर जानी चाहिए, उस काम के प्रती हमारा पूरा समर्पन होना चाहिए। अगर हम हर काम को इसी तलीनता के साथ कर पाए तो हर काम में हमारी सफलता निश्ची थे जैसे कि उन तिन साधों के साथ हुआ था उन्होंने अपनी प्रार्थना को इतने समर्पन भाव के साथ किया था कि प्रार्थना उन्होंने नहीं उनकी आत्मा ने की थी फिर उनकी प्र झाल झाल